दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज की इस क्लास में मैं करने वाला हूँ इस आर्टिकल को ट्रांसलेट, जो कि एक न्यूज़ आर्टिकल है टाइम्स ऑफ इंडिया से। तो दोस्तों आज की क्लास में ना मैं सिर्फ इसको ट्रांसलेट करूँगा बल्कि यहाँ पर मैं आपको हर वर्ड की मीनिंग भी बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की क्लास। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है इसको बिल्कुल भी स्किप करके ना देखें, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको हर वर्ड की मीनिंग बताऊँगा और साथ में जो टेंसेस होंगे उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हेडिंग देख लेते हैं, एसी मैकेनिक्स सन। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एपेस्ट्रोफी दिया हुआ है। एपेस्ट्रोफी का यूज़ हम जब करते हैं जब किसी के साथ हमें का के की लगाना होता है। तो यहाँ पर क्या मतलब हुआ, एसी मैकेनिक का बेटा सन गेट्स 99.78। गेट का मतलब होता है प्राप्त करना, प्राप्त करता है 99.78 परसेंटाइल, 99.78 प्रतिशत इन कैट, कैट में दिस ईयर, इस साल। और दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि ये प्रेजेंट इन डेफिनेट में ही लिखा है 99, ये जो आप देख सकते हैं गेट्स 99.78। अक्सर हम देखते हैं कि जो न्यूज़ हेडलाइंस होती हैं वो प्रेजेंट इन डेफिनेट में ही होती हैं, हालांकि ये पास्ट का टेंस है कि उन्हें प्राप्त हुए, लेकिन ये प्रेजेंट इन डेफिनेट में ही लिखी जाती हैं। तो चलिए दोस्तों अब मैं इस आर्टिकल को पढ़ना शुरू करता हूँ, आप इसे ध्यान से सुनें और को मैं कोशिश करूँगा आपको हर वर्ड की मीनिंग भी साथ के साथ बताता चलूँ। राजिन मंसूरी 22, जो नाम दिया यहाँ पर राजिन मंसूरी 22, 22 साल, son of an air conditioner repair man, जो कि पुत्र हैं एक एयर कंडीशनर रिपेयर मैन के, and are resident of Ahmedabad. Resident का मतलब था निवासी, अहमदाबाद के निवासी। हैड स्कोर्ड, हैड स्कोर्ड दोस्तों ये पास्ट ये परफेक्ट का टेंस है, हैड के साथ जब वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। हैड स्कोर्ड 96.2 परसेंटाइल, मतलब उन्होंने स्कोर किया था छियानवे दशमलव दो प्रतिशत in the common admission test, जिसको हम कैट बोलते हैं शॉर्ट में, उसमें स्कोर किया था CAT two thousand twenty one and was eligible, और वो एलिजिबल थे। एलिजिबल का मतलब होता है किसी चीज़ के लायक होना। For admission in I I M Udaipur, और वो किस चीज़ में, और वो आई I am Udaipur में एडमिशन के एलिजिबल थे। बट लेकिन मंसूरी वॉज नॉट सेटिस्फाइड, ये दोस्तों सिंपल पास्ट का टेंस है, जब हम वॉज वर के बाद कोई एडजेक्टिव का प्रयोग करते हैं तो सिंपल पास्ट होता है। तो और ये सेटिस्फाइड का मतलब होता है संतुष्ट। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ, बट लेकिन Mansuri was not satisfied, satisfied जो मंसूरी थे वो आ, संतुष्ट नहीं थे विद हिज रिजल्ट्स। अच्छा, यहाँ पर जो विद का प्रयोग किया गया है दोस्तों ये से के लिए क्या, वैसे विद का मतलब साथ होता है, लेकिन कई जगहों पर विद का मतलब से भी हो जाता है, तो यहाँ पर विद का मतलब जो है वो से है। तो क्या था सेंटेंस क्या है, but Mansuri was not satisfied, जो मंसूरी थे वो सेटिस्फाई नहीं थे, संतुष्ट नहीं थे विद हिज रिजल्ट्स, मतलब अपने परिणाम से। तो यहाँ पर विद का, विद का जो है यूज़ किया गया है वो से के लिए किया गया है, विद हिज रिजल्ट्स। सो सो मतलब इसलिए ही डिसाइडेड ये पास्ट इंडेफिनिट का टेंस है और डिसाइड का मतलब निर्णय लेना या फैसला करना ही डिसाइडेड उन्होंने फैसला किया to give it another shot to give मतलब देना इट अनदर शॉट मतलब एक दूसरा प्रयास करने के का उन्होंने फैसला किया। टू गिव अनदर शॉट मतलब अनदर शॉट का मतलब यहाँ पर हुआ है किसी चीज़ के लिए दोबारा से प्रयास करना। एंड और हिज एफर्ट्स हिज एफर्ट्स मतलब उनके प्रयास पेड ऑफ दोस्तों पेड ऑफ का मतलब होता है रंग लाना तो ये जो पूरी आप लाइन देख सकते हैं हिज एफर्ट्स पेड ऑफ इस लाइन का मतलब हुआ कि जो उनके प्रयास थे वो रंग लाए। एज मंसूरी स्कोर्ड 99.78 जैसे कि एज मतलब जैसा होता है, जैसे मंसूरी स्कोर्ड मंसूरी जो है उन्होंने स्कोर किया 99.78 percentile making his chances for an admission in IIM Ahmedabad. Making for इसका मतलब मेकिंग हिज चांसेस मतलब अपने चांसेस बनाते हुए फॉर एन एडमिशन एडमिशन के के लिए इन आईआईएम अहमदाबाद अहमदाबाद में uh, और आईआईएम बेंगलोर या फिर आईआईएम बेंगलोर में क्वाइट हाई क्वाइट हाई मतलब काफ़ी ज़्यादा। चलिए दोस्तों आगे देखिए। मंसूरी कंप्लीटेड हिज इंजीनियरिंग जो मंसूरी उन्होंने अपनी इंजीनियरिंग कंप्लीट की इन आईटी आईटी से आईटी से फ्रॉम अहमदाबाद यूनिवर्सिटी अहमदाबाद यूनिवर्सिटी से इन मई दिस ईयर मई मतलब मई में उन्होंने कंप्लीट की इसी साल। हिज फादर अर्न्स अर्न का मतलब होता है पैसे कमाना। His father earns about twenty five thousand per month his father earns about about का मतलब होता है लगभग his father earns about rupees twenty five thousand per month उनके पिता जो हैं करीब बीस या पच्चीस हज़ार रुपये महीना कमाते हैं। रेजिन राजिन his father Raj Rajin his father उनके पिता इरफान मंसूरी। मदर सबिया एंड माँ का नाम दिया हुआ mother Sabiha and his younger brother उनके छोटे भाई यंगर मतलब होता है छोटा, Rihan live in a one bedroom house in Juhapura, जो ये जुहापुरा में रहते हैं इन वन बेडरूम, एक बेडरूम के घर में। और दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं लिव लिव का मतलब होता है रहना। चलिए आगे देखिए। As my family's economic condition is weak as my family's अब जैसे यहाँ पर आप एपेस्ट्रोफी देख सकते हैं, इसका मतलब यहाँ पर का के की के लिए क्या गया है। एज माई फैमिलीज मतलब जैसा कि मेरे परिवार की इकोनॉमिक इकोनॉमिक मतलब होता है आर्थिक कंडीशन मतलब स्थिति आर्थिक स्थिति इज़ वीक मतलब कमज़ोर है। Right from high school right from high school मतलब ठीक हाई स्कूल से। I have mostly studied I have mostly studied ये प्रेजेंट परफेक्ट का टेंस है। हैज़ एफ़ के बाद जब थर्ड फॉर्म आएगी तो वो प्रेजेंट परफेक्ट हो जाता है। आई हैव मोस्टली स्टडीड मतलब मैंने ज़्यादातर पढ़ाई की है। ऑन स्कॉलरशिप्स मतलब स्कॉलरशिप्स पर पढ़ाई की है। After completing high school from C N Vidyalaya मतलब हुआ कि आ, अपनी हाई स्कूल की पढ़ाई कर कंप्लीट करने के बाद सी एन विद्यालय से I took admission in Ahmedabad University.
आ, ये टेक की सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब वो लेना, लिया। आई टुक मैंने लिया, एडमिशन एडमिशन लिया इन अहमदाबाद यूनिवर्सिटी, अहमदाबाद यूनिवर्सिटी में, एंड कंप्लीटेड इंजीनियरिंग, और कंप्लीट इंजीनियरिंग कंप्लीट की इन I T, I T में। I again got a scholarship, again मतलब दोबारा, आई अगेन गॉट, और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं गेट की सेकंड फॉर्म है गॉट, और इसका मतलब होता है प्राप्त करना या फिर किसी चीज़ का मिलना। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, I got, I again got, मुझे दोबारा प्राप्त हुई आई स्कॉलरशिप, एक scholarship in A U, A U यहाँ पर दिया हुआ है अहमदाबाद यूनिवर्सिटी के लिए, as my performance was good, जैसा कि मेरी परफॉर्मेंस जो थी अच्छी थी। Mansuri told T O I, Mansuri ने टी ओ आई को बताया। चलिए आगे देखिए। He said, उन्होंने कहा दैट कि आफ्टर ही कंप्लीटेड इंजीनियरिंग, मतलब कि जब कंप्लीट कर ली उन्होंने, कंप्लीट करने के बाद, इंजीनियरिंग कंप्लीट करने के बाद, ही वॉज ऑफर्ड जॉब्स, उन्हें जॉब ऑफर। अच्छा ये आप देख लीजिए, जो सेंटेंस है वॉज ऑफर्ड, दोस्तों ये पैसिव वॉइस है। जब वॉज वर के बाद थर्ड फॉर्म आए तो आप समझ जाइएगा कि एक्टिव पैसिव है, तो पैसिव का टेंस है। तो इस लाइन का मतलब हुआ ही वॉज ऑफर्ड जॉब्स, उन्हें जॉब ऑफर की गई with a rupees six lakh annual salary, छः लाख सालाना सैलरी की उन्हें जॉब ऑफर की गई। I did not take the offer, I did not take the offer का मतलब हुआ ये भी पास्ट इंडेफिनिट का टेंस है, मैंने ऑफर नहीं लिया। As my dream was to get admission in I I M, जैसा कि मेरा सपना था was to get admission, admission लेना in I M, I I M में। प्रेफरेबली, प्रेफरेबली का मतलब होता है uh, प्राथमिकता में, इन आई I am ए और I I M B, I M A और I am B B में। I started preparing, दोस्तों uh, ये ये पास्ट इंडेफिनिट का टेंस है। तो जब भी आप कोई ऐसा वाक्य बनाना चाहते हैं जहाँ पर आप लगा दिखाना चाहते हैं सेंटेंस में, जैसे मैं जाने लगा, मैं करने लगा, तो आप यहाँ पर स्टार्टेड लगा सकते हैं। तो इस लाइन का क्या मतलब होगा, I started preparing, इसका मतलब हुआ मैं, मैं तैयारी करने लगा। तो यहाँ पर जो स्टार्ट का यूज़ किया गया है स्टार्टेड, ये लगा के लिए यूज़ किया गया है। और इस चीज़ को भी आपको नोट करना है कि जब भी आप इस तरह के सेंटेंस बनाएंगे तो आप स्टार्ट या स्टार्टेड जो भी लगाएंगे टेंस के अनुसार, उसके बाद आपको हमेशा फोर्थ फॉर्म का ही प्रयोग करना होगा। तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, कर सकते हैं अपने वाक्यों में। तो ये वाक्य क्या है, I started preparing, मैं प्रिपरेशन, मैं तैयारी करने लगा। तो बहुत अच्छा सेंटेंस है, आप अच्छी तरह से इसको यूज़ कर सकते हैं अपनी इंग्लिश में। मैं तैयारी करने लगा फॉर कैट, कैट की, एंड टुक the test, और Take टुक द टेस्ट का मतलब और मैंने टेस्ट किया इन 2021, 2021 में। टुक द टेस्ट का मतलब हुआ किसी प्रकार का कोई एग्ज़ाम देना, कोई इम्तहान देना, तो उसके लिए हम टेक द टेस्ट का एक फर्स्ट फॉर्म है और यहाँ पर took the test second form हो गई। हाउएवर, हालाँकि, as I did not take, मैंने नहीं किया, I did not take on, I did not take any coaching, मैंने कोई कोचिंग नहीं ली, ये भी पास्ट इंडेफिनिट का टेंस है। I got 96.20 percentile, मुझे प्राप्त हुई, I got मतलब मुझे मिले, छियानवे दशमलव दो बीस प्रतिशत। आई वॉज नॉट सेटिस्फाइड, ये पास्ट सिंपल पास्ट का ही टेंस है। आई वॉज नॉट सेटिस्फाइड का यहाँ पर ये मतलब हुआ कि मैं जो है सेटिस्फाइड नहीं था, मैं संतुष्ट नहीं था, with the result, with the result मतलब रिजल्ट से, परिणाम से, एंड डिसाइडेड और और फैसला किया या निर्णय लिया, to take the exam again, दोबारा एग्ज़ाम देने का, मतलब दोबारा उन्होंने फैसला किया एग्ज़ाम देने का। इन 2022, 2022 में मंसूरी सेड, मंसूरी ने कहा। ही एडेड, ही एडेड मतलब किसी बात के साथ को और एक और बात जोड़ देना तो उसको ऐड बोलते हैं। यहाँ पर सेकंड फॉर्म है ही एडेड, मतलब उन्होंने इस बात में ये बात जोड़ी दैट की ही इनरोल्ड, इनरोल्ड का मतलब होता है किसी जगह पंजीकरण करना, फॉर अ कोचिंग क्लास मतलब उन्होंने इनरोल किया कोचिंग क्लास में, फॉर कैट, कैट के लिए, for CAT 2022 as it charged him only half the fees, जैसा कि उन्होंने सिर्फ हाफ ऑफ द फ़ी मतलब सिर्फ आधी फ़ी उन्होंने चार्ज की। It is an exceptional achievement, it exceptional का मतलब होता है असाधारण, अचीवमेंट मतलब होता है कोई चीज़ को हासिल करना। आ, किस, तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ, it is an exceptional achievement, ये काफ़ी असाधारण अचीवमेंट है। Given his family background, given his family background मतलब उनके परिवार के बैकग्राउंड को देखते हुए, and financial, and financial struggles, and financial struggles मतलब आ, पैसों का लेकर जो संघर्ष स्ट्रगल है उसको लेकर, फाइनेंशियल मतलब होता है पैसों का। I am sure, I am sure मतलब मैं निश्चिंत हूँ। He will be a great student, I am sure मैं निश्चिंत हूँ, he will be a great student, वो एक ग्रेट स्टूडेंट होंगे मतलब महान स्टूडेंट होंगे। For any top I I M, किसी भी टॉप आई I am के। सैड सतीश कुमार, सतीश कुमार ने कहा, head of the coaching class, जो हेड हैं कोचिंग क्लास के, वेयर मंसूरी ट्रेंड, जहाँ पर मंसूरी जो हैं वो ट्रेंड हुए हैं या ट्रेंड किए गए हैं। आगे देखिए, once I pass out from I I M, once I pass out from I I M, इसका मतलब जब मैं पास आउट कर जाता हूँ आई I am से, I want to give back to society. I दोस्तों यहाँ पर आप एक चीज़ देख लीजिए, नोट कर लीजिए इसको। जब हम कोई भी ऐसा वाक्य बनाते हैं जहाँ पर आप ये शो करना चाहते हो चाहना या चाहता हूँ, तो आपको वांट का प्रयोग करना है। और दूसरी बात ये कि जब आप उसके साथ दूसरी वर्ब जोड़ना चाहते हो तो उससे पहले आपको टू का प्रयोग करना है। तो जब भी आप दूसरी वर्ब लगाएंगे तो उससे पहले आपको टू का ही प्रयोग करना होगा। और ये चीज़ भी याद रखनी है आपको कि टू के बाद हमेशा ही वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करते हैं। ये बात मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। जब आप कोई ऐसा वाक्य बनाते हैं जिस वाक्य में एक से ज़्यादा वर्ब हों, दो या तीन वर्ब हों, तो आपको हमेशा ही याद रखना है कि जब आप दूसरी वर्ब, दूसरी बार, दूसरी वर्ब या तीसरी वर्ब का प्रयोग करेंगे तो आपको उससे पहले टू लिखना है और टू के बाद हमेशा आपको फर्स्ट फॉर्म लगानी है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है अपनी इंग्लिश को सुधारने के लिए। तो सेंटेंस क्या है, once I pass out. Once I pass out, जब एक बार में जब मैं इसको पास आउट कर लेता हूँ from I M, I I M से, I want to give back, I want to give back मतलब मैं वापस देना चाहता हूँ टू सोसाइटी, सोसाइटी को, what I received from it, जो मैंने इससे प्राप्त किया। इसका मतलब ये हुआ कि जो सोसाइटी से मुझे प्राप्त हुआ है मैं उसको वापस करना चाहता हूँ। I want to help, I देखिए यहाँ पर भी आप देख सकते हैं टू के बाद सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही प्रयोग किया गया है। I want to help का मतलब हुआ मैं मदद करना चाहता हूँ as many students as I can. दोस्तों ये एक, आ, इसको नोट कर सकते हैं, as many students as I can, इसका मतलब हुआ कि जितने ज़्यादा हो सकें, जितने हो सकें उतने स्टूडेंट्स की, उतने विद्यार्थियों की। As I can, as many students as I can मतलब जितना, जितनों की मैं मदद कर सकूं उतनों की मदद करना चाहता हूं। In their education, in their education मतलब उनकी शिक्षा में। मंसूरी सेड, मंसूरी ने कहा। तो दोस्तों आ, मैंने कोशिश की है यहाँ पर आपको हर वर्ड को की मीनिंग बताने की और साथ में टेंसेस भी। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर लाइक, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।